अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, Good Morning Safe City के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान ताहिरा अली।
और मैं हूं ज़ुबैर शारिक।
कैसे मिजाज हैं आप सब लोगों के, जो कैमरे में, कैमरे के पीछे लोग हैं, आप सब लोग कैसे हैं, और जो सब लोग मुझे देख रहे हैं स्क्रीन पे वो सब लोग कैसे हैं, और जुबैर से पूछते हैं कि आप कैसे हैं?
मैं बिल्कुल ठीक ठाक ताहिरा, बहुत शुक्रिया आपका। उम्मीद करता हूँ मेरे नाजरीन, मेरे हाजरीन, हमें देखने वाले सुनने वाले भी ठीक ठाक होंगे और खुशगवार सुबह का आगाज़ हो चुका है।
बिल्कुल। एक अच्छे वीक वीकेंड के बाद, तो वैसे वीकेंड बहुत छोटा होता है ना, ऐसे गुजरता है आपको पता नहीं चलता।
वीकेंड बहुत छोटा होता है,
उसके बाद वीक डेज आप फिर टाइम गिन रहे होते हैं कब ख़त्म होगा और फिर कब से वीकेंड आएगा। सो, आप आज नया एक वीक का आगाज़ हो गया, आप लोगों के सारे प्लान जो पूरे वीक में आपने जो जो कुछ बनाया हुआ है अच्छे अच्छे तरीके से सर अंजाम दें। उसके बाद फिर एक अच्छा सा वीकेंड आपका इंतज़ार करे। और अक्सर ये होता है जुबैर कि हम छोटी छोटी बातों पे ना बहुत ज़्यादा दिल छोटा कर लेते हैं, दिल छोटा कर लेते हैं और कोई भी कहीं पे भी कोई एग्ज़ाम आ जाता है, कोई परेशानी आ जाती है या फिर नए वीक का भी आगाज़ हो जाता है, तो ऐसी बातों पे अक्सर औकात हम क्या करते हैं कि हम अपना दिल छोटा कर लेते हैं, यानी हम हिम्मत हार लेते हैं।
दिल छोटा कर लेते हैं, हिम्मत हार जाते हैं।
बिल्कुल। तो फिर वो ट्राई ट्राई अगेन वाली बात कहाँ इंप्लीमेंट होती है जी?
सही।
उसको इम्प्लीमेंट करना है लाइफ में, आपने हिम्मत नहीं हारनी और जब तक कि आपको कामयाबी नहीं मिलती। और यकीन मानिए कंसिस्टेंसी के साथ कोई काम भी अगर आप करते रहेंगे, कोई भी काम जो आप पकड़ते हैं लेकिन उसमें आप कंसिस्टेंट रहते हैं, तो कामयाबी ज़रूर आपके कदम चूमेगी।
वो अंग्रेजी में कहा जाता है कि consistency is the key of success.
बिल्कुल
आप अगर किसी चीज़ पे लगे हुए हैं और लगे हुए हैं और हिम्मत नहीं आप हार रहे तो उसमें आप कामयाब हो जाएंगे। ये आप मेरे से लिख के ले लें।
बिल्कुल, जुबैर ने भी लिख के दे दिया है। सो आप भी कोशिश किया करें कि दिल नहीं हारा करें। बहुत दफ़ा ऐसी खबरें अक्सर और बेशतर हम अक्सर और बेशतर हम देखते हैं कि छोटी छोटी बातों पे लोग जो है वो ज़िंदगी की बाजी हार जाते हैं या फिर ऐसे सुसाइड या कोई कोई ना कोई ऐसी चीज़ कमिट कर लेते हैं कि जिससे क्या होता है कि आप तो इस दुनिया से चले जाते हैं लेकिन अपने प्यारों को सारी ज़िंदगी के लिए एक पछतावा दे जाते हैं।
हम्म।
सो, ऐसा ना करें, ज़िंदगी बहुत कीमती है, इसकी कदर कीजिए और हिम्मत के साथ, हौसले के साथ लगे रहें, बस इंशाअल्लाह जो है वो कामयाबी ज़रूर आपके कदम चूमेगी।
और इसी के साथ हम चलते हैं अपने पहले सेगमेंट की तरफ जो है आज के अखबारात। नाजरीन को मैं अब पहली खबर शेयर करता चलूँ। पहली खबर मौसम के हवाले से है। जिस तरह आप पिछले कुछ दिनों से देखते आ रहे हैं कि मौसम खुशगवार है और उस तरह ही गर्मी नहीं है जैसे पिछले कुछ हफ्तों में गर्मी पड़ रही थी, हब्स था, घुटन थी, ह्यूमिडिटी थी, लेकिन इसके साथ पंखे की हवा अब थोड़ी थोड़ी ठंडी महसूस होती है और अब इस तरह के अब मौसम चल रहा है कि आप कह सकते हैं कि हाँ यार हम कहीं बाहर घूमने फिरने के बारे में किसी रेस्टोरेंट में जाके, किसी पार्क में जाके सर्वे कर सकते हैं, बैठ सकते हैं, वहाँ पे तफरी मकामात पे जा सकते हैं।
बिल्कुल, पंखे की हवा ठंडी ठंडी महसूस होती है।
तो इस हवाले से मैं आपको खबर शेयर करता चलूँ कि पंजाब भर में तूफ़ानी बारिशों का इम्कान है, अलर्ट जारी हो चुके हैं और इसके इसके साथ साथ पंजाब भर में दो रोज़ तूफ़ानी बारिशों का इम्कान है। मुहर्रम के जुलूसों की इंतज़ामिया हिफाजती तदाबीर इख्तियार करे, जो आपके D G P D M A हैं, उन्होंने ये कहा है।
मतलब ये जो मुहर्रम के डेज हैं आठ नौ दस, उसमें बारिशें एक्सपेक्टेड हैं।
जी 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 एक्सपेक्टेड हैं, तो ये कमिंग डेज में बारिश एक्सपेक्टेड हैं।
ठीक है,
तो मुहर्रम हराम भी चल रहा है, मुहर्रम का महीना भी चल रहा है और कल नौ मुहर्रम है, फिर दस मुहर्रम है। तो अब आपको पता है कि मुहर्रम के दौरान आ, बहुत सारे आ, जो हमारे फ़िक़ा अहले तशी से ताल्लुक़ रखने वाले हज़रात हैं वो अपने अपनी मजहबी रसूमात में मसरूफ़ होते हैं। तो उनके लिए ये आ, बड़ी ही एक आ, सारी की सारी चीज़ें कि वो अपने इंतज़ामात बेहतर से बेहतर करें ताकि वो अपनी मजहबी रसूमात को भी सर अंजाम दे सकें और बारिश से भी बच सकें,
क्योंकि इन दिनों में जी बारिशों का खदशा है। बिल्कुल, तो बारिश के हवाले से जी जो जो भी सेफ्टी प्रिकॉशंस हैं वो अडॉप्ट की जाएं, गवर्नमेंट की तरफ से भी की जा रही हैं और आप लोग भी इन, इन तमाम चीज़ों को अडॉप्ट करते हुए ताकि आप जो भी अपने रसूमात हैं उनको बेहतर तरीके से सर अंजाम दे सकें।
अडॉप्ट की जाएं। बिल्कुल। हमारी अगली खबर क्या है तायरा?
इसके बाद जी अगली खबर हम शेयर करेंगे कि वैसे तो देखा जाए कि मौसम काफ़ी गर्मी वाला है और गर्मी के मौसम में स्मोक हो ऐसी बात समझ तो नहीं आती, लेकिन जी अनफॉर्चुनेटली इन डेज़ में भी स्मोक का सिलसिला जारी है और इस हवाले से Punjab Safe Cities Authority का डेली जो है वो बुलेटिन सुबह आप देखते हैं हमारे पेज के ऊपर और हमारे तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे स्मोक की अपडेट रोज़ाना की बुनियाद पे सुबह में दी जाती है। सो स्मोक के ख़ात्मे के लिए वज़ीर आला पंजाब भी काफ़ी एक्टिव नज़र आ रही हैं और Chief Minister Climate Leadership Development Internship Programme का ज़ुबैर आगाज़ किया जा रहा है।
सही,
इस हवाले में जो भी गुज़िश्ता दो सालों में बच्चे ग्रेजुएट हो चुके हुए हैं, गुज़िश्ता दो सालों में वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड उनको जो है वो इस हवाले से तन, वो जो स्टाइपेंड है वो भी दिया जाएगा स्टूडेंट्स को, फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं, आपको पैसे भी दिए जाएंगे। सो आप इंटर्न बनेंगे इस इस प्रोग्राम में और अपनी खिदमात देंगे ताकि जी मिलजुल कर पंजाब को हम स्मोक फ्री बनाएं। और ये पूरी कोशिश है वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा की। और 20 जुलाई तक एप्लीकेशन की डेट है। सो आप जाएं गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के पेज पे और 20 जुलाई तक आप अप्लाई करें, इस इंटर्नशिप का पार्ट बने और कोशिश ये करें कि वैसे भी ये तो सदका जारिया है कि आप अपने अपने सूबे को, अपने मुल्क को स्मोक से फ्री करें ताकि आने वाली नस्लें खुशगवार जो माहौल है उसमें सांस ले सकें।
बिल्कुल।
और ज़ुबैर अगली खबर है आपके पास।
अगली खबर हमारे पास ये है कि जिस तरह से आपको पता है कि मुहर्रमुल हराम जारी है, इसके इसके हवाले से हमारे जो आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब हैं, उन्होंने सूबा भर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी है।
बिल्कुल
आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की हदायत पर अज़ादारी जलूस जुलूसों और मजालिस की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। सूबा भर में मुहर्रमुल हराम की सिक्योरिटी पर पैंसठ हज़ार से ज़ायद पुलिस अफसरान एहलकार तैनात हैं। और लाहौर की अगर ख़ास बात की जाए, खसूसी तौर पर लाहौर की बात की जाए तो आठ हज़ार अफसरान इस पर ड्यूटी पर मामूर हैं, स्पेशली मुहर्रम की ड्यूटी पर मामूर हैं, मुहर्रम उल हराम की।
स्पेशली सिर्फ मुहर्रम की ड्यूटी पर, बिल्कुल।
उसके साथ साथ ट्रैफिक पुलिस, सीटीडी, स्पेशल ब्रांच और वॉलंटियर्स भी सिक्योरिटी में मामून किरदार अदा कर रहे हैं। और इसका सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है कि अज़ादारी जो जलूस हो रहे हैं, जो मजालिस हो रही हैं, इनको बिल्कुल पुरअमन और तहफ़्फ़ुज़ इन तमाम की तमाम चीज़ों को फराहम करना,
और इसकी सिक्योरिटी पे किसी किस्म का भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा, बिल्कुल।
कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा। तो ताहिरा हमारी
और इस हवाले से Safe Cities Authority में भी जुबैर प्रॉपर तरीके से मॉनिटरिंग जारी है।
बिल्कुल
24/7 हमारे वर्चुअल पेट्रोलिंग ऑफिसर जहां जहां पे मजालिस हो रही हैं कि मजहबी जो भी रसूमात हो रही हैं उनको उनकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं और फील्ड फोर्स को उस हवाले से गाइड भी कर रहे हैं। सो आप भी अपने आसपास किसी भी किस्म की कोई मशकूक सरगर्मी को होता हुआ देखें तो आपने करना क्या है, आपने इमीडिएटली हमें वन फाइव पे फौरी तौर पर इतला दे के जिम्मेदार शहरी होने का सबूत देना है।
गाइड भी कर रहे हैं। और इसके साथ साथ मैं एक चीज़ ऐड करता चलूँ कि आईजी पंजाब की तरफ से ये भी कहना था कि मजालिस, जुलूसों और अज़ादारी की सिक्योरिटी पर हरगिज़ समझौता नहीं किया जाएगा।
बिल्कुल।
बिल्कुल। तो हमारी अगली खबर क्या है ताहिरा?
और इसके बाद जी सिविल सर्विसेज अकेडमी के जो के ज़ेर तरबियत अफसरान हैं उन्होंने Punjab Safe Cities Authority का विज़िट किया और इसकी जो भी तमाम डिपार्टमेंट्स हैं यहाँ पे Safe Cities Authority में जो मुख्तलिफ़ किस्म के शोबाजात हैं उनका उनका विज़िट किया। वन फाइव कॉल को देखा किस तरह से कॉल्स आ रही हैं। इसके अलावा जो वर्चुअल हमारा वर्चुअल विमेन पुलिस स्टेशन है उसका भी उन्होंने आके विज़िट किया, देखा किस तरह से ख़वातीन को मदद फराहम की जा रही है। सो इस मौका पर उनका ये कहना था कि चूँकि मुल्क दुनिया भर में आप देखते हैं किस तरह से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है और टेक्नोलॉजी वक्त के साथ साथ हर शोबे में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। सो ये जो पुलिस का शोबा शोबा है इसमें भी इस तरह से आईटी एक्सपर्ट्स का आना और इसके बाद प्रॉपर तरीके से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए जराइम को की रोकथाम करना ये बड़ा खुश आइंद है और काफ़ी ज़्यादा उन्होंने अप्रिशिएट किया इस प्रोजेक्ट को भी। इसके साथ साथ उनको बहुत सारे डिफरेंट जो यूनिट्स हैं उनका भी विज़िट कराया गया। तो ओवरऑल उनको यहाँ का विज़िट करके बहुत अच्छा लगा और उनको अंदाज़ा हुआ कि किस तरह से जो जदीद टेक्नोलॉजी का यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मशीन लर्निंग इन तमाम टेक्नोलॉजीज़ का यहाँ पे किस मुअस्सर तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है जो कि खुश आइंद है। और ज़ुबैर से पूछने के लिए खबर आपसे शेयर करेंगे।
अगली खबर हम अपने प्लेटफॉर्म से डेली बेसिस पे गज़ा के हवाले से शामिल करते हैं। बहुत ही भारी दिल के साथ हम ये खबर आपसे शेयर करते हैं। बहुत ही अफसोस और रंज की आ, के साथ हम आपकी आ, सामने खबर लेकर आते हैं कि इसराइली फ़ौज के जुल्म और बर्बरियत जारी है। स्कूल पर हमला कर, कर दिया और चौदह फ़लस्तीन फ़लस्तीनी इस हमले में शहीद हो चुके हैं। तो अब तक अगर ओवरऑल देखा जाए तो पचहत्तर हज़ार से ज़्यादा लोग, बल्कि अठहत्तर हज़ार से ज़्यादा लोग इसमें ज़ख्मी हो चुके हैं और तकरीबन अड़तीस हज़ार से ज़्यादा शहादतें हो चुकी हैं, जिसमें ज़्यादातर छोटे बच्चे और ख़वातीन शामिल हैं। तो हम अपने अमन के इदारों से हर दफ़ा ये रिक्वेस्ट करते हैं अपने प्लेटफॉर्म से और आगे भी करते रहेंगे रिक्वेस्ट कि इसका कोई हल निकालें या जुल्म और बर्बरियत का निज़ाम रोकें।
बिल्कुल।
अब हमें लेना होगा एक छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा, स्टे विद अस।
Welcome back नाजरीन, Good Morning Safe City में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, जराइम तो बहुत सारे हैं और ये जराइम वक्त गुजर गुजरते वक्त के साथ बढ़ते जा रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें नई से नई पैदा हो रही हैं। बहुत सारे जराइम का ऐसा खूबसूरत नाम दिया गया है कि जिसको सुन के इंसान कहता है कि वाह, इस तरह का भी कोई जुर्म होता है। नाज़रीन, आज एक ऐसे ही जुर्म के बारे में हम बात करने जा रहे हैं जिसका नाम बड़ा खूबसूरत है, उसका नाम है honey trap. अभी honey trap क्या है, ये जुर्म आ, किस तरह से किया जाता है, किस तरह से आ, इसकी इम्प्लीमेंटेशन है, इसी बारे हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में DSP safe city Agha Nasir साहब। आए इनसे बात करते हैं और जानते हैं honey trap के बारे में। अस्सलाम वालेकुम सर, very warm welcome to our show sir.
वालेकुम अस्सलाम। Thank you Zubair.
अच्छा, सबसे पहले तो ये बताएं, जैसे ज़ुबैर इंट्रोडक्शन में बता रहे थे अपने सेगमेंट के हवाले से, कि बेसिकली हनी ट्रैपिंग क्या है?
तारा देखिए, इंसान वक्त के साथ साथ जहाँ और भी तरक्की कर रहा है तो जराइम पेशा अशखास भी उसी तरह से तरक्की करते हैं और मुख्तलिफ तरीक़ेकार इख्तियार करते हैं सादा लौह लोगों को लूटने के लिए और अपनी जो तमा नफसानी पूरा करने के लिए। तो honey trap एक ऐसा एक फ़्रॉड है जो एक आम सादा लौह शहरी के साथ हो जाता है और अमूमन नौजवान तो क्या इसमें कुछ मिडल एज और बूढ़े अशखास भी इसका शिकार हो जाते हैं।
शिकार हो जाते हैं, ठीक है
Right.
होता यह है कि विक्टिम को एक कॉल आती है, उस वो कॉल ख़वातीन की तरफ से होती है, वो तो दो चार पाँच रोज़ उनसे बात करते हैं और बात करने के बाद उनको रग़बत दिलाते हैं कि उनकी मीटिंग होनी चाहिए और वो जिसको कॉल आती है उस वो मेल जो है वो उस फीमेल के साथ उस रिलेशन डेवलप करने के चक्कर में उनकी कॉल पर डेट के लिए उनके पास चला जाता है और वो जहाँ पर जब जाते हैं तो वो उस शख्स को एक कन्फाइन कर लेते हैं और उसको महबूस कर लेते हैं और उसको यरगमाल बना के तो फिर उनसे रकम का तकाजा करते हैं और रकम का रकम लेने के बाद फिर उनको छोड़ते हैं।
सर, ये फैमिली से रकम का तकाजा किया जाता है,
डेफिनेटली जो विक्टिम होता है वो तो उनके कब्ज़े में आ जाता है।
मतलब उसका कार्ड वगैरह ये सारी चीज़ें भी तो ले सकते हैं ना उसका?
ये सारी चीज़ें भी ले सकते हैं, इस तरह से भी कार्ड से भी पैसे निकलवा लेते हैं और बाज़ दफ़ा फैमिली से तावान तलब किया जाता है।
अच्छा,
तो ये एक अगवा बराए तावान की एक ऐसी सूरत है कि जिसमें विक्टिम खुद एक एक लस्ट के तहत वहाँ जाता है, एक ताल्लुक़ बनाने के शौक़ में जाता है, इसलिए इसको honey trap का नाम दिया गया है।
सही,
अच्छा सर, मेरा इससे इससे रिलेटेड ही आपने कुछ चीज़ें बता दी अपने जवाब के अंदर, लेकिन मैं चाहूँगा इस पर थोड़ा सा इन डिटेल आप बता देंगे किन किस किस किस्म के लालच दिए जाते हैं लोगों को इस ट्रैप के अंदर की गिरफ्त में आने के लिए, किस किस्म के लालच दिए जाते हैं सर?
देखिए, ये जो कॉमन जो लालच है वो तो फीमेल के ज़रिए मेल विक्टिम को अट्रैक्ट किया जाता है।
ठीक है।
बाज़ दफ़ा उनको किसी कारोबार का भी झांसा दिया जाता है और बाज़ दफ़ा उनको एक ऐसे गैर मरई किस्म के प्रॉफिट की डील के लिए भी बुलाया जाता है। लेकिन अहम बात यह है कि ये लोग जो हैं, ये इनकी लोकेशन क्या होती है
हम्म।
और कौन से इलाके इससे मुतासर होते हैं। तो अक्सर अपर पंजाब किसी तरफ से इंटीरियर सिंध या कच्छे के इलाकों से ये कॉल्स आती हैं।
मतलब ज़्यादातर जो एरिया honey trap में इस्तेमाल हो रहे हैं वो ये एरियाज हैं।
वो ये एरिया है, वो, वो ये एरिया इस तरह से है कि यहाँ पर इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की रसाई नहीं है और अमूमन वो उनको करीब तरीन वो जो शहर हैं वहाँ बुलाते हैं और उससे एक धोखे में उसको ऐसे एरिए में ले जाते हैं जहाँ अमूमन पुलिस का पहुँचना नागुज़ीर होता है, बड़ा मुश्किल हो जाता है।
ठीक है, ठीक है, ये थोड़ा लॉन्ग लास्टिंग होता है। ठीक है,
तो फिर वहाँ पर बुलाकर ये सारे तकाजे पूरे किए जाते हैं। या उनको बाज़ दफ़ा सिर्फ ये नहीं होता कि उसको पकड़ लिया और यरगमाल बना लिया, बाज़ दफ़ा उसको एक छोटे शहर में बुलाया जाता है, वहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म के उस, उसको सब्ज़ बाग दिखाए जाते हैं, शादी का कभी झांसा दिया जाता है, कभी मुल्क से बाहर भिजवाने का झांसा दिया जाता है और इस तरह से उसके ज़रिए उसके एटीएम कार्ड से रकम एक्सट्रैक्ट कर ली जाती है। तो इस तरह के ये तरीके वारदात इस्तेमाल करते हैं।
ठीक है।
Right sir.
सर, ये डिजिटल दौर है और टेक्नोलॉजी काफ़ी एडवांस हो चुकी हुई है, तो इस दौर में किस तरह से बचा जाए honey trap से?
देखें, जो सबसे बड़ी बात यह है, honey trap एक ऐसे रिश्ते को उस्तवार करने के लिए वजूद में आ जाता है जिसका कोई नाम नहीं होता।
बिल्कुल
तो सबसे बड़ी बात तो यह है कि अजनबी अशख़ास से इंटरेक्ट करते हुए हमेशा मोहतात रहें और अगर बिज़नेस या और दीगर कार है ज़िंदगी के लिए कभी किसी अजनबी से इंटरेक्शन करना हो तो किसी न्यूट्रल प्लेस पर ही बंदा मुलाकात कर ले, ना कि उसके घर जाके या उसके शहर में जाके।
सही,
जो ज़्यादातर विक्टिम बने हैं तो वो शुमाली पंजाब के वो लोग जिनका जिनको टेलीफोन करके इंटीरियर सिंध के इलाके में या सिंध के भी वो लोग जिनको ज़्यादा पता नहीं है उनको ट्राइबल एरिया में बुला के तो इस तरह की लालच दे के, जिसमें शादी का झांसा, बाहर भिजवाने का झांसा, जिसमें एक गैर हकीकत पसंदाना प्रॉफिट का झांसा, इस तरह के झांसे देकर इंसान की को रग़बत दिला के बुलाया जाता है और फिर उनको वहाँ यरगमाल बनाकर उनसे पैसे निकलवाए जाते हैं।
लूटा जाता है। ठीक है,
सर, honey trap की रोकथाम के लिए पुलिस क्या इकदाम कर रही है सर?
देखें, आपने अक्सर देखा होगा कि इसमें हम प्रिवेंशन ये कर सकते हैं कि हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आगाह करें, यकीनन आप आज इस मौजू पर प्रोग्राम कर रहे हैं, ये लोगों की आगाही के लिए ये एक यही टूल है।
अवेयर करें।
और क्योंकि ये लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के लिए भी ये बड़ी सरदर्द है, क्योंकि उन इलाकों में जाना और लोगों को बाजियाब करवाना एक बड़ा मुश्किल काम है और कई वाक़यात में तो ऐसा भी हुआ कि लोगों की जानें भी चली गई और पुलिस वाले भी शहीद हुए।
सही।
क्योंकि मुलजमान इसमें वो एरिया इस्तेमाल करते हैं जो जोग्राफिकली वो सिक्योर समझते हैं, जहां पुलिस की रसाई या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ का पहुंचना मुश्किल है।
ठीक है।
और इसी जोग्राफिक सिचुएशन का वो फ़ायदा उठाते हैं। तो एक बचने की जगह ये भी है कि अगर किसी भी शख्स को कोई ऐसी जगह बुला रहा है जो इसके उन एरियाज़ के हैं, उन एरियाज़ को आइडेंटिफाई कर लेना चाहिए। जैसे कच्चे का इलाका है, जैसे ट्राइबल एरिया है, एफ आर का एरिया है, या इनके करीब तरीन छोटे शहर, उन उस जगह से ये जाल फेंका जाता है विक्टिम पर, उसको लालच दिलाई जाती है, मुख्तलिफ टेम्पटेशन दी जाती है कि वो वहाँ पर जाए।
ठीक है।
तो आपके प्रोग्राम के हवाले से मैं आम जनरल पब्लिक से, आम लोगों से ये कहूँगा कि किसी भी बेनाम का रिश्ता इस्तवार करने के लिए ऐसे ट्रैप में मत आएँ। किसी भी गैर हकीकत पसंदाना प्रॉफिट के लालच में कभी वहाँ मत जाएँ।
राइट,
और मुल्क से बाहर जाना है तो उसके और बहुत सारे ऑनलाइन तरीके हैं जाने के लिए। तो इस तरह के टेलीफोनों में, इस तरह के लालच में मत आएँ। इसको honey trap इसीलिए कहा जाता है कि जो विक्टिम है वो खुद शिकार खुद शिकारी के पास चला जाता है, इसीलिए ये इसको नाम दिया गया honey trap.
ठीक है,
honey trap सही हो गया।
ठीक है। Thank you so much sir, thank you very much. नाज़रीन, जिस तरह के डीएसपी सर ने बहुत डिटेल में आपको बताया honey trap के हवाले से कि किस तरह से लालच दे के मासूम लोगों को फंसाया जाता है और उसके बाद फिर उनका तमाम तर माल और उनकी जान भी इवन ख़तरे में आ जाती है, उनको यरग़माल बनाया जाता है। तो आपको भी मैं इस सेगमेंट के आखिर में यही कहूँगी कि किसी भी ऐसे लालच का शिकार ना हो कि ख़ुद से आप किसी भी शिकारी के पास खुद चल के जा रहे हैं। अपना बहुत सा ख्याल रखें। इसी बात पर लेंगे छोटी सी ब्रेक, स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन, Good Morning Safe City में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। और अब हम आ चुके हैं अपने आखिरी सेगमेंट में जिसका नाम है दिलचस्प अजीब। और इस सेगमेंट में हम अजीब व गरीब किस्म की दुनिया भर से इंटरेस्टिंग खबरें लेकर आते हैं जो अपने नाज़रीन हाज़रीन को हम सुनाते हैं। तो ताहिरा, आज पहली खबर क्या है, प्लीज़ हमारे नाज़रीन से शेयर करें।
ज़ुबैर, जिस तरह के अक्सर मैं कहती हूँ आप सब लोगों को, अपने नाज़रीन से ये कहती हूँ, रिक्वेस्ट भी करती हूँ कि हंसते रहा करें। वो कहते हैं ना कि हंसने से खून बढ़ता है आपका, और कोई भी परेशान स्ट्रेस भी कम होता है।
खून बढ़ता है और स्ट्रेस भी कम होता है,
और योगा का भी इवन ये एक हमने शो भी इस पर किया था और उन्होंने बताया था कि इसका एक एक एलिमेंट ऐसा है कि आप हंसते रहेंगे, यानी कि उसको लाफ्टर थेरेपी कहते हैं। आप हंसते हैं तो आपका खून बढ़ता है, आपके चेहरे पे रौनक आती है, आपकी झुर्रियाँ कम होती हैं, यानी कि ओवरऑल देखा जाए तो हंसना आपकी सेहत के लिए बहुत मुफीद है।
मुफीद है।
तो सेगमेंट में हंसने की बात मैं क्यों कर रही हूँ, सवाल ये पैदा होता है ना, आपको मुझसे पूछना चाहिए था कि मैं क्यों ये बात कर रही हूँ।
नहीं, मैंने कहा आप सवाल डालती हैं, मुझसे खुद डाल देंगे सवाल।
हाँ, तो जी मैं आपसे हंसने की बात इसलिए कर रही हूँ क्योंकि जी एक ऐसा मुल्क भी है, यानी मुल्क में एक ऐसा शहर भी है जहाँ पे कानून नाफिज हो गया है हंसने के हवाले से।
अच्छा।
हाँ बिल्कुल, है ना, अजीब सी बात, अजीब सी बात है और अच्छी बात भी है कि जी जापान के शहर यामागाता में रोज़ाना हंसने का कानून नाफिज हो गया है। यानी कि जी कानून में ये लिख दिया गया है कि आपको रोज़ाना एक बार तो एटलीस्ट ज़रूर हंसना है।
अच्छा, वेरी नाइस।
यानी कि जापानी अपने शहरियों का किस कदर ख्याल रखते हैं कि उन्होंने कहा कि जी ये शायद ना हंस हंस पाएँ कहीं परेशानी के आलम में या बिज़ी हो जाएं, तो फिर ये कानून बना दिया जाए ताकि ये ला, लाज़िम मलज़ूम बात हो जाए कि आपने रोज़ाना की बुनियाद पे हंसना है, अदरवाइज़ आपको सज़ा दी जाएगी।
सज़ा दी जाएगी।
तो ये फोर्सफुली हंसाया जा रहा है, लेकिन ये अच्छी चीज़ है कि आप हंसते रहेंगे।
ये एक बड़ी ही वाकई वाकई ही एक अच्छी चीज़ है।
कभी कभार कभी कभार ऐसा भी ज़ुबैर होता है ना कि आप बिला वजह हंसना शुरू कर देंगे, यानी कि किसी वजह से, कोई वजह नहीं है और आपको सिर्फ ये फोर्सफुली कहा जा रहा है कि आप हंसें, तो आप अपनी हंसी पे खुद ही हंसना शुरू हो जाते हैं और वो नेचुरल हंसी आपको आ जाती है ना कि मैं क्या कर रहा हूँ।
<laughs>
तो ये इस ये अच्छी चीज़ है। वैसे भी आप कोशिश किया करें अपने आसपास के लोगों को भी खुश रखा करें, खुद भी हंसें, दूसरों को भी हंसाएं।
नहीं, इससे एक बड़ा एक इम्पॉर्टेंट मैसेज है, इससे एक बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज मिलता है कि वो लोग जो तरक्की याफ्ता ममालिक होते हैं, जिन लोगों को अपने लोगों का ख्याल होता है, ह्यूमन राइट्स का ख्याल होता है, वो इंसानों के लिए कितने बेहतरीन और मुफीद कानून बनाते हैं।
बिल्कुल,
ये कानून साजी इंसानों के लिए हुई है कि आपको हंसना है, ये कानून है क्योंकि हंसना सेहत के लिए अच्छा है।
हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छा है,
कि स्ट्रेस रिलीज है, एंजाइटी कम होती है, डिप्रेशन कम होता है, एक आप फ़ौरन एक आपके दिमाग के अंदर, जहन बॉडी के अंदर जो है वो पॉजिटिव हार्मोन जनरेट होते हैं। तो देखिए कितनी अच्छी बात है। मतलब कि ये जो तरक्की याफ्ता लोग हैं ये किसी वजह से तरक्की में हैं क्योंकि इनका जहन इंसानों पे ज़्यादा फोकस है कि हमारे इंसान अगर ठीक रहेंगे तो काम, मुल्क भी तरक्की करेगा और वो काम करेंगे तो मुल्क भी तरक्की करेगा।
तो मुल्क भी तरक्की करेगा। तो आपने करना है जी मेरे से वादा, और आपने रोज़ाना की बुनियाद पे एक दफ़ा ऊंची आवाज़ से कहकहा लगा के ज़रूर हंसना है। आप यकीन माने कि आप खुद तो हंसेंगे, आपके आसपास के लोग भी हंसना शुरू कर देंगे।
हम एक एक प्रैक्टिकल करके दिखा दें पब्लिक को।
हाँ कोशिश करते हैं।
थ्री टू वन।
हाँ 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 हाँ।
<laughs> तो हंसे हंसाए, ठीक है।
सो हंसे और आसपास के लोगों को भी हंसाते रहें। जुबैर से पूछते हैं अगली क्या खबर आपके पास है।
<laughs> अब अगली खबर हमारे पास ये है कि आ, इंडिया में एक आ, करेला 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 करके केरला केरला करके एक, जी करेला नहीं केरला केरला करके भारत में एक एक शहर है, ठीक है, वहाँ पर बड़ी ही एक दिलचस्प अजीब किस्म का वाक़या पेश आया और वो वाक़या ये है कि मज़दूरों को खुदाई के दौरान नायाब और कीमती जेवरात बरामद हुए हैं वहाँ से।
हाँ मैं सोच रही हूँ कि करेले तो होते हैं। अच्छा अच्छा, ये तो बड़ा फिर अच्छा वाकया हो गया ना उनके लिए।
जी बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी बिल्कुल। ये नायाब और कीमती जेवरात मैं आपको मैं रिपोर्ट शेयर करता चलूँ और सोशल मीडिया पे इसके चर्चे भी काफ़ी हैं कि भारतीय मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक रियासत केरला, उनकी जो रियासत है केरला में मज़दूरों का एक ग्रुप बारिश के पानी को आ, के बचाव और जमा करने के लिए खुदाई कर रहा था कि उसे सोने के कुछ सिक्के नज़र आए। मतलब कि बार, हाँ, बारिश के पानी से बचने के लिए और उसको महफूज करने के लिए खुदाई की जा रही थी कि उनको कुछ सोने के सिक्के वहाँ पे नज़र आए और बाज़ खुदाई के दौरान इन्हें एक मिट्टी का बर्तन भी मिला जिसमें सोने और चांदी के कई सारे सिक्के रखे हुए थे।
क्या बात है,
इसके बाद दूसरे दिन इसी जगह से पांच और चांदी के सिक्के और दो सोने के जेवरात बरामद हुए।
अच्छा, मतलब सेम जगह पे हो सकता है कि किसी पुराने जमाने में किसी ने वहां पे दबा दिया हो।
बिल्कुल। वो वही ना, हम ये हम जब पुराने घरों में जब आए थे लोग, माइग्रेट करके आए थे, हिंदुओं के घर थे, तो अक्सर औकात हम सुनते थे अपने दादी अम्मी से, दादा से, नाना से, नानी से हुआ था कि यहाँ पर आ, सोना दफन किया हुआ होता था उन्होंने।
अच्छा, ये हमारे साथ भी हुआ है। ये हमारे साथ भी हुआ था कि जब मेरे नाना माइग्रेट करके आए और जिस घर में जो घर उनको मिला, ज़ाहिर है वहाँ से माइग्रेशन के बाद आपको यहाँ की प्रॉपर्टी मिली, तो उनको भी इसी तरह से एक जगह से एक, बल्कि उनको मिला नहीं, कुछ अरसे बाद कुछ सिख आए उस सेम घर में, उन्होंने कहा ये हमारा आबाई घर था और हमने फलां जगह पे सोना दफन किया हुआ था जो कि हमारी प्रॉपर्टी है।
हम्म।
और मैं मैं नाना सेड कि जी बिल्कुल आपकी है, और उन्होंने उनके सामने खुदाई की और अच्छे खासे जेवरात वहाँ से लेके गए। तो पुराने ज़माने में लोग अक्सर अक्सर ऐसा करते थे, खुदाई कर
अक्सर ऐसे करते थे। मजीद मैं खबर की डिटेल बताता चलूँ कि इब्तदा में जो वो मजदूर थे जिन्होंने खुदाई की, उन्होंने समझा कि शायद ये कोई बम है, तो डर के मारे आ, इसको उन्होंने अपने से दूर फेंका और जैसे ही दूर फेंका तो उनको पता लगा कि वो बर्तन टूटा और उस हाँ मिट्टी का बर्तन टूटा तो उसके अंदर से हैरान वो हैरान रह गए जब ये सारी चीज़ें निकली।
अच्छा। वो मिट्टी का होगा ना। हम्म।
और उन्होंने यहाँ तक बताया है कि कीमती सामान में सोने के तेरह लॉकेट थे और सत्रह मोतियों की माला थी, पांच कदीम अंगूठियां थी और चार तमगे थे और मुमकिन तौर पे आ, काजू के हार काजू के काजू के हार और उसके बाद बा मिल जाए, ठीक है।
वाह। अच्छा, वैसे अगर खुदाई के बाद इतना सब कुछ मिल जाए तो फिर हम भी खुदाई करना शुरू कर देते हैं, शायद कुछ ना कुछ निकल ही आए।
<laughs> और बालियों का बालियों का एक सेट और चांदी के कई सिक्के शामिल थे। तो जब उन्होंने खुदाई की तो ये सारा सामान निकला, फौरन मामला पुलिस तक पहुंचा, पुलिस ने उस चीज़ को लुक आफ्टर करना शुरू कर दिया।
वाह।
तो इस तरह से जो है वो खुदाई के दौरान मजदूरों को ये तमाम की तमाम चीज़ें मिली। तो ये एक बड़ी ही दिलचस्प और इंटरेस्टिंग खबर थी जो मैंने अपने नाज़रीन हाज़रीन से शेयर की, जिस तरह ताहिरा ने शेयर की। अब आ, शो का टाइम हुआ जाता है ख़त्म। अब आपने क्या करना है, जाने से पहले हम आपको बताते हैं कि हमारे सोशल मीडिया पेजेस पे आपने कमेंट करके बताना है कि हमारा शो आपको कैसा लगा। हमारा Twitter अकाउंट है P S C A safe cities, हमारा फेसबुक अकाउंट है Punjab Safe City. इसके साथ साथ हम Instagram, यूट्यूब और TikTok पर भी, लिंक TikTok पर भी अवेलेबल हैं।
LinkedIn, TikTok पे भी अवेलेबल हैं।
और इसके साथ साथ आप मुझे और ताहिरा को इजाज़त दीजिए, फिर आपसे मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।
अल्लाह निगहबान।